नमस्कार आप देख रहे हैं नैशनल इंडिया न्यूज में आपके साथ जोती दक्षिन अमेरीकी देश पेरू में चल रही मिस पेरू ब्यूटी प्रतियोगिता के दोरान एक ऐसी घटना हुई जिससे मोडलिंग जगत हिल गया मिस पेरू प्रतियोगिता के दोरान हिस्सा ले रही मोडलों ने जूरी के सामने अपनी अपनी बोडी फिगर के आगड़े बताने कीजेगे महिलाओं के खिलाफ हो रहे अप्राधों के आगड़े गिनाने शुरू कर दिये यह अचानक तब किया गया जब टीवी शो पर लाइव जा रहा था इस परतियोगिता में इन मोडल की इस परतिकिरिया पर आयो जोको और मोजू दर्टना है पर शक पहले तो शोक में आए फिर लगातार सीटियां बचाने लगे इसके पाद इस परतियोगिता के आयो जोको ने भी स्क्रीन पर ऐसी खबरे ओर दिखाई जिसमें महिलाओं के प्रती अपराध की बढ़ती तादाद नजर आ रही थी दरसल परतियोगिता के इस राउन में प्रती भागियों को अपने बस्ट, वेस्ट और हिप का साइज बताना था लेकिन इन महिलाओं ने माइक पर बताया कि किस तरह पेरू में हर 10 मिनट में एक लड़की की हत्या होती है बात नहीं खत्म नहीं होती, वहीं एक मॉडल ने बताया कि कैसे 70% महिलाएं सडकों पर छेड़खानी का शिकार हो रही है आज भी हमारे देश में ऐसी कई महिलाएं हैं जिनको लगता है कि जो उनके साथ हो रहा है वो किसी से कहा नहीं जा सकता हम उन्हें बताना चाहते हैं कि वो अकेली नहीं है पेरू में महिलाओं के प्रती हिंसा और बलतकार हत्या के मामले तेजी से बड़े थे जिसमें साल 2016 में पेरू की राजधानी लीमा में इस पर भारी विरोध भी किया गया था महीं अमेरिकी के आकड़े के मुताबिक दक्षिन अमेरिका में महिलाओं के खिलाफ हिंसा का सबसे रिकोर्ड देश के रूप में दूसरे नंबर पर बॉलिविया के रूप में पेरू की रेंकिंग को उज्यागर किया महीं अब भारत की बात करें तो भारत का इतिहास जितना पुराना है उतना ही पुराना महिलाओं के विरुध होने वाला उत्पीडन और घरेलू हिंसा का इतिहास रहा है भारत के आकड़े ये बताते हैं कि भारत के साथ पुर्विश में महिलाओं के साथ होती हिंसा बढ़ रही है लेकिन ये कोई नई बात नहीं है वास्तव में महिलाएं सदियों से लगातार उत्पीडन का शिकार होती चलिया है हिंसा के तहट महिलाओं को शोशन रोकने के लिए किन सरकार ने कानून तो बनाया लेकिन कानून बनाने के बाद 5 सालों में भी कोई सुधार तो हुआ नहीं उल्टा बढ़ और गया बैराल एक बात सोचने वाली ये भी है कि हमारे देश में लोग महिलाओं के साथ हो रहे शोशन पर बोलते हैं बड़े बड़े जुमले देते हैं लेकिन करते कुछ नहीं जैसे इन अमेरिकी मोडल्स ने किया क्या हमारे भारत देश की मोडल्स और एक्टर्स भी ऐसा कर सकती हैं जिने लाखों को रोडों लोग देखना और सुनना पसंद करते हैं क्या वो भी ऐसा कर देश की महिलाओं को जागरूप कर सकती हैं सरकार कानूर मना कर भी कुछ नहीं कर पाई शायद हमारे देश की मोडल्स और एक्टर्स के करने से कुछ हो जाए जैसा कि पेरू पीजेंट में पार्टिस्पेटिड मोडल्स ने कर दिखाया अब सवाल उठना लाजमी है कि अगर भारत में इस तरह बढ़ते अपराद पर लगाम नहीं लगेगी तो मोडी सरकार किस काम की फिलहाल इस खबर में इतना ही देखते रहे ये नैशनल इंडिया नियूज शुक्रिया